Hello good morning students. देखो आ, अपना कुछ सिलेबस कम हो गया है तो एक लास्ट मैं आप लोगों को यूनिट स्टार्ट कर रही हूँ ये पार्ट वन वाली जो अपने पास में फिफ्थ यूनिट है वो उसमें थोड़ी सी रह गई तो मैंने सोचा चार पाँच दिन में ये आपकी कंप्लीट हो जाएगी। फिर अपन सेकंड से तो स्टार्ट स्कूल में कर ही देंगे। तो ये थोड़ा थ्योरेटिकल है तो मैंने कहा चलो आज इसको आपको स्टार्ट कर देती हूँ। अब यहाँ पे देखो जो है इसमें सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी ये चैप्टर हैं। तो इसमें सेवनटीन वाला चैप्टर तो आपका हट गया और जो एटीन चैप्टर है वो एटीन चैप्टर यहाँ पे आज मैं स्टार्ट करा रही हूँ आपका। और इस चैप्टर में जो है आपके पास में जो अगर चैप्टर है तो है तेल, रेशे, मसाले, औषधि उत्पादक पादप, यानी कि oil, fibre, spices and medicinal producing plants. तो ये आपके यहाँ पे प्लांट्स है। इकोनॉमिक बॉटनी मतलब अगर अपन इसकी स्टडी करते हैं तो किसमें करते हैं, इकोनॉमिक बॉटनी है उसके अंदर करते हैं अपन। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो तो चार तरीके के यहाँ पे आपके पास में प्लांट्स हैं। तो अपन सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं कौन सा, ऑयल वाला, OIL PRODUCING PLANTS यानी तेल उत्पादक पादप। और इसमें आपके आ, चार प्लांट हैं, मस्टर्ड है, ग्राउंडनट है, कोकोनट और कैस्टर, यानी सरसों, मूंगफली और नारियल और एक है कैस्टर यानी अरंड। तो इनके आपके पास प्लांट्स हैं। अब यहाँ पे देखो, पहले अपन प्लांट्स करें उससे पहले थोड़ा सा ध्यान कर लें कि ऑयल है क्या। तो अगर ऑयल अगर आपसे पूछा है what is oil, तो ऑयल क्या है, oil is a complex organic material. तो ये अगर अपन केमिकल उससे देखते हैं तो ये एक तरह का क्या क्या है, जटिल कार्बनिक पदार्थ है। और इसमें क्योंकि फैट है, ऑयल है तो फैटी एसिड्स हैं इसके अंदर। और अगर वैसे अपन देखें तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये तीन चीज़ इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट मिलती है। तो वैसे भी अगर आप केमिस्ट्री वगैरह में पढ़ते हो तो आपने देखा होगा कॉम्बिनेशन, तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो ये एक हाइड्रोकार्बन की तरह है। फिर उसके बाद देखो कि ये जो है ज्वलनशील है यानी जलता है। उसके बाद में अगर अपन वैसे देखें तो नॉर्मल टेम्परेचर पे ये लिक्विड रहता है, लेकिन कुछ हैं जो थोड़े से सॉलिड भी हो जाते हैं, तो वो अगर अपन अलग देखेंगे। बाकी अधिकतर जो ऑयल हैं वो नॉर्मल टेम्परेचर पे लिक्विड रहते हैं। फिर उसके बाद में वाटर में डिज़ोल्व नहीं होते हैं। फिर ये इसके मेन कैरेक्टर हैं। अब यहाँ पे देखो, अगर क्योंकि ये प्लांट से मिल रहे हैं इसलिए अपन इसको वेजिटेबल ऑयल्स या वनस्पति तेल कहते हैं। और अधिकतर जो है ये प्लांट के स्टेम हुआ, फ्रूट हुआ या सीड हुआ, उससे हमें यहाँ पे मिलते हैं। अब यहाँ पे देखो दो तरीके का क्लासिफिकेशन है। जो पहला क्लासिफिकेशन है उसमें मतलब ऑयल का, तो उसमें एक तो है on the basis of nature यानी प्रकृति के आधार पर, और जो दूसरा है वो कौन सा है जिसमें कि हम ऑक्सीजन के बेस पे इसको करेंगे। अब देखो अगर अपन नेचर के अकॉर्डिंग देखते हैं तो यहाँ पे दो टाइप में डिवाइड है। एक तो है एरोमेटिक यानी सुगंध वाला, एरोमेटिक, एसेंशियल और वॉलेटाइल ऑयल, यानी कि एक तो सुगंध आती है, अनिवार्य है और वाष्पशील, अगर आप ऐसे छोड़ दो तो ये जो है गैस में चेंज हो जाता है। और इसका बेस्ट एग्जांपल जैसे अपने ये एसेंस वगैरह होता है या जैसे सेंट सेंट होता है वो होते हैं। तो यहाँ पे देखो आपको दिख रहा है कि इस तरीके के जो फ्लावर्स हैं उन फ्लावर्स से ये सेंट निकाला जाता है और मेथड इनका केमिकली होती है। जैसे आपने डिस्टिलेशन प्रोसेस पढ़ा होगा केमिस्ट्री में, आसवन विधि, तो उससे इसको बनाया जाता है और इसकी जो वेपर्स है उन वेपर्स को ठंडा करके फिर ये यहाँ पे ऑयल अपने पास में बनते हैं। फिर देखो दूसरा जो है अपना वो है फैटी, फिक्स्ड और नॉन वॉलेटाइल यानी वसीय, स्थिर या अवाष्पशील। अब ये अपने उससे पता चल रहा है कि ये एकदम से जो है वेपर में चेंज नहीं होंगे, इसके अंदर जो है फैटी एसिड्स मिलेंगे और उसके अलावा जो है ट्राइग्लिसराइड अल्कोहल के एस्टर, तो ये इसमें यहाँ पे होते हैं। और इनको सीधे ही जैसे सीड है तो उसको आ, पीस के या मशीन से जो है ऑयल डायरेक्ट निकाल लेते हैं, यहाँ पे डिस्टिलेशन प्रोसेस वगैरह नहीं किया जाता है। और अगर आप एग्जांपल देखो तो आपको पता ही है, जो इतने सारे आपको डायग्राम दिख रहे हैं कि मस्टर्ड हुआ, ग्राउंडनट हुआ, सोयाबीन हुआ, तो इन सब के जो तेल हैं वो सारे तेल इसके अंदर आते हैं। तो ये दो आपके नेचर वाइज हो गया, एक तो एरोमेटिक या वॉलेटाइल और दूसरा आपका कौन सा हो गया फैटी और नॉन वॉलेटाइल। तो ये तो कौन से हो गए नेचर के अकॉर्डिंग। अब देखो जो दूसरा इसका क्लासिफिकेशन है वो क्लासिफिकेशन क्या है कि ये ऑयल जो एनवायरनमेंट है उसकी ऑक्सीजन को आ, कितना अवशोषित करते हैं, कितना एब्जॉर्ब करते हैं, इसका मतलब कि on the basis of absorption of oxygen. तो उस पे जो है इसको आ, चार टाइप्स में डिवाइड किया हुआ है। जो फर्स्ट है वो है ड्राइंग ऑयल या शुष्कन तेल। अब यहाँ पे देखो मैंने आपको डायग्राम दे रखा है कि अगर ये इनको अपन किसमें यूज़ करते हैं, पेंट वगैरह में, कि अगर आपने पेंट लगाया तो थोड़ी देर बाद पेंट क्या हो जाता है, सूख जाता है, तो वो क्या करता है, ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करता है। तो ये जो ऑयल होते हैं ये क्या करते हैं, जो एनवायरनमेंट की ऑक्सीजन है उसको एब्जॉर्ब करते हैं और उसके बाद में जो है ये सूख जाते हैं। इनके ऊपर एक जो है थोड़ी सी कठोर या कह सकते हो सॉलिड लेयर बन जाती है और ये थोड़ी देर बाद क्या हो जाते हैं, सूख जाते हैं। तो ये तो हो गया आपका कौन सा, ड्राइंग ऑयल या शुष्कन तेल। जो दूसरा है वो कौन सा है, अर्ध शुष्कन या सेमी ड्राइंग ऑयल। अब ये क्या करते हैं, ये ऑक्सीजन को एनवायरनमेंट से लेते तो हैं लेकिन बहुत इसकी एब्जॉर्प्शन पावर बहुत कम होती है और अगर आप काफ़ी समय तक इनको खुला छोड़ोगे तब इसमें एक हल्की सी लेयर आपको मिलेगी। इसलिए ये जो ऑयल है इन ऑयल को अधिकतर जो है खाने के लिए काम में, जैसे आपको ये मैंने सरसों वाला ऑयल, मस्टर्ड ऑयल यहाँ पे दे रखा है, तो ये कुछ खाने के लिए काम में लेते हैं या फिर साबुन वगैरह है उसमें काम में लेते हैं। और अगर आप एग्जांपल देखते हो तो इसमें कॉटन वाला जो ऑयल है वो है, सनफ्लावर का है, शीशम का है और मस्टर्ड के। तो ये ऑयल कौन से कहलाते हैं आपके, सेमी ड्राइंग ऑयल। अब देखो जो तीसरा है वो कौन सा है आपका, नॉन ड्राइंग ऑयल, यानी कि जो सूखते नहीं है। तो ये जो ऑयल है इनको आप कितने भी टाइम तक अगर ऐसे फ्री रख दोगे, एयर में खुला रख दोगे तो इन पे कोई परत या कोई लेयर नहीं मिलेगी, यानी कि ये एनवायरनमेंट की ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। और इन जो ऑयल हैं उन ऑयल को अपन खाने के रूप में भी काम में लेते हैं, साबुन, और सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो लुब्रिकेंट के रूप में, यानी चिकनाई के रूप में हम काम में लेते हैं। अब यहाँ पे जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल में अरंडी या कैस्टर ऑयल दे रखा है, तो ये इसका बेस्ट एग्जांपल यहाँ पर है। अब देखो इसका फोर्थ टाइप है वेजिटेबल फैट या वनस्पतिक वसा, और ये अधिकतर जो है नॉर्मल टेम्परेचर पे क्या रहते हैं, थोड़े से सॉलिड हो जाते हैं, सेमी सॉलिड या सॉलिड होते हैं। और इसमें बेस्ट एग्जांपल हमारा कोकोनट का है। आपको पता है अभी थोड़ी सी ठंड होगी और पूरा का पूरा कोकोनट क्या हो जाता है, तेल क्या हो जाता है, जम जाता है। तो ये इसका फोर्थ टाइप है जिसमें कि कोकोनट वाला आपको एग्जाम्पल देना है।
अब देखो, अब मैं यहाँ आपको स्टार्ट कर रही हूँ सरसों या मस्टर्ड, ठीक है। और ये नॉर्मली जो है इसको पीली सरसों बोलते हैं, राई भी बोलते हैं, तो ये थोड़े अलग-अलग हैं, लेकिन जो अगर हम नॉर्मली देखें तो पीली सरसों होती है, जिसे वैसे इंग्लिश नाम है इंडियन कॉलजा, और अगर आप बॉटनिकल नेम लेते हो तो ब्रेसिका नेपस है, ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस है, ब्रेसिका ओलेरेसिया है। तो इस तरीके से यहाँ पे बहुत सारी, और ब्रेसिका है यानी कि ब्रेसिकेसी जो फैमिली है उसका, और ब्रेसिकेसी की दूसरी जो फैमिली है उसे अप-, दूसरा नाम है वो उसे अपन क्या बोलते हैं, क्रूसीफेरी। और आप लोगों ने इलेवेंथ में क्रूसीफेरी पढ़ी भी है। तो उस तरीके से सबसे पहले आपको इसका क्लासिफिकेशन, तो एक तो इसमें ध्यान रखना है कि बॉटनिकल नेम जो है, वनस्पतिक नाम है, वो आपको याद करना है। और दूसरा आपको ये, अ, म, इम्पॉर्टेंट है कि जो भी जैसे अपन इसमें अभी ऑयल ले रहे हैं तो ऑयल किससे मिलता है, तो इसमें आप कहोगे कि जो स-, सीड्स के अंदर कॉटिलिडन्स होते हैं, तो वो चीज़ आपको याद रखनी है कि कहाँ, हालांकि चीज़ें तो मैं आपको सारी बताऊंगी, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो यही है, बॉटनिकल नेम है। फिर उसके बाद में कि किस पार्ट से जो उसका यूज़ वाला पार्ट है वो आपको याद रखना है। तो यहाँ पे इसके सीड्स में जो कॉटिलिडन्स होते हैं उनसे ऑयल निकाला जाता है। फिर उसके बाद में थोड़ा सा इसका ओरिजिन है, हालांकि इतना इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन, अ, हो जाता है कि यहाँ पे अगर अपन ओरिजिन देखें मस्टर्ड का तो वो है एशिया माइनर, हिमालय रीजन है, और एक आपका भूमध्य सागर क्षेत्र है। तो इन तीनों जगह हैं, इन तीनों से जो है इसकी उत-, उत्पत्ति या ओरिजिन मान, म-, माना गया है। फिर उसके बाद में कि ये रबी की क्रॉप है, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि कब इसको कटाई वटाई पर अक्टूबर नवंबर में इसको बोया जाता है और फरवरी मार्च में इसकी कटाई की जाती है। फिर उसके बाद में अगर आप ये प्लांट देख रहे हो तो तीन से पाँच फीट लंबा होता है। फिर उसके बाद में अगर हम india में देखें तो india में हमारा राजस्थान है, यूपी है, इसमें बहुत ज़्यादा आपको इसकी खेती मिलेगी। और राजस्थान में भी स्पेशली देखें तो जो भरतपुर, अलवर ये साइड है, यहाँ पर आपको, आपको पता भी है कि सरसों का तेल सबसे ज़्यादा भरतपुर में होता है, तो यहाँ पे भरतपुर है उसका है। फिर अगर आप प्लांट देखते हो तो सिंपल सा प्लांट है, कोई ज़्यादा वो खास की ज़रूरत नहीं है। फिर आप इसका फ्लावर अगर आप देखते हो तो आपको पता है कि अलग-अलग तरीके से, तो ये जो फ्लावर आपको दिख रहा है तो इसमें पेटल्स हैं, आप देखो पहली बात तो येलो कलर का होता है, फिर क्रॉस में आमने सामने, इसलिए इसका नाम ये भी पूछा जाता है कि भाई क्रूसीफेरी क्यों रखा गया, तो इसके जो पेटल्स हैं वो आमने सामने होते हैं। फिर इसके जो सीड्स हैं वो नॉन एंडोस्पर्मिक है, अभी आप पढ़ चुके हो एंडोस्पर्मिक और नॉन एंडोस्पर्मिक वो चीज़ें।
अब इसमें देखो बाकी तो सारी चीज़ें हैं, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें एक तो बहुत तेज़ स्मेल आती है, और वो स्मेल क्यों आती है? गंधक की वजह से, सल्फ़र की वजह से। तो आपको पता है सल्फ़र भी येलो कलर की होती है, इसलिए ये इसका ऑयल भी है, इसका फ्लावर्स भी है, सब कैसे होते हैं? येलो कलर के। और अभी ये जैसे प्री बोर्ड है उसमें इसका नाम भी आया था कि कौन सा ऐसा रसायन है या केमिकल है जिसके कारण जो है इसमें स्मेल आती है। तो ये है आपका एलिल आइसोथायोसाइनेट। तो ये नाम आपको ध्यान रखना है कि इसके कारण जो है ये पीले रंग का होता है और एक अजीब सी इसमें से स्मेल आती है। उसके अलावा इसमें कुछ फैटी एसिड्स भी हैं, जैसे इरूसिक एसिड है, ऑलिक है, पामिटिक है, तो ये कुछ यहाँ पे एसिड्स और यहाँ पे मिलते हैं। फिर उसके बाद में कुछ यहाँ पे इसकी इम्प्रूव वैरायटीज़ वगैरह हैं, पर ठीक है आपके कोर्स में दे रखिए, बाकी ऐसे कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। पूसा कल्याणी, वरुणा, दुर्गामणि, तो इस तरीके से। फिर उसके बाद में यूजेज हैं, तो यूजेज आपको पता है कि सबसे ज़्यादा तो हम इसको खाने में काम में लेते हैं। फिर उसके बाद में क्योंकि इसमें गंधक होता है, तो इस वजह से हम इसको मसाज में, यानी कोई भी हमारे बॉडी पे अगर इन्फेक्शन हो तो सरसों का तेल हम यूज़ करते हैं, तो इसी गंधक के कारण हम इसका यूज़ करते हैं। फिर उसके बाद में बालों में लगाने के लिए या दीपक में, तो ये कुछ चीज़ें हैं, इसका ज़्यादा वो ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद में अगर अपन देखें तो जब तेल इसमें से निकाल लेते हैं तो तेल निकलने के बाद में खली, खली जो होती है, आप लोग अच्छी तरह से जानते होंगे, जैसे english में तो खैर ऑयल केक बोलते हैं, तो जो बच जाता है तो वो बचने वाले जो है वो किसको खिलाया जाता है? जानवरों को खिलाया जाता है, जिससे कि उनका जो अंदर का इन्फेक्शन वगैरह है वो भी जो है कम हो जाता है। और उस कुछ जो जगह हैं वहाँ पे उसको एज ए फर्टिलाइज़र भी यूज़ करते हैं, ताकि क्योंकि ये एक बहुत अच्छा इंसेक्टिसाइड भी है, कीटनाशी भी है, तो इसलिए यहाँ पे काम में लेते हैं। फिर उसके बाद में जो है ये इसके जो सीड्स हैं आप लोगों को बताया अचार वगैरह में काम में लिए जाते हैं, तो ये एक तरीके के प्रिजर्वेटिव के रूप में भी इसको काम में लिया जाता है। तो कुछ चीज़ें हैं जो बहुत इसकी इम्पोर्टेंट हैं। बाकी जैसे मान लीजिए कि जब ये फली वगैरह निकल जाती है, सीड वगैरह निकल जाती है, तो इसका जो बाकी प्लांट पार्ट है उसको जो है एनिमल के फॉडर के रूप में, चारे के रूप में काम में लेते हैं। और जब ये सूख जाता है तो इसको जो है फ्यूल के रूप में भी काम में लिया जाता है। तो यहाँ पे कुछ कैरेक्टर्स हैं जो मैंने आपको बता दिए। तो इसमें सबसे ज़्यादा आपको जो चीज़ें मैंने आप बताई है वो इम्पोर्टेंट है, उसको इस हिसाब से आपको याद करनी। अब अब ये देखो जो दूसरा है वो है ग्राउंडनट या पीनट। अब यहाँ प्लांट देख रहे हो, अब इसका जो बॉटनिकल नेम है वो क्या है, एरेकिस हाइपोजिया, फैमिली फैबेसी है, लेग्यूमिनेसी। और अगर उपकुल आप देखते हो तो पेपलियोनिटी है। तो ये आपको इसमें ज़्यादा याद रखना है, इसका बॉटनिकल नेम है वो अधिकतर आता है। फिर यहाँ पे देखो इसका भी जो खाने वाला या का यूज़ वाला जो पार्ट है वो क्या है, सीड, क्योंकि मूंगफली अपन खाते हैं तो इसका जो सीड है, चाहे ऑयल हो या कुछ भी हो, तो वो कहाँ से लिया जाता है, इसके सीड से। तो इसका सीड पार्ट है वो इम्पोर्टेंट है। फिर अगर हम ओरिजिन देखते हैं तो ओरिजिन इसका ब्राज़ील या दक्षिण अमेरिका का माना गया है। और वैसे जो है india जो है नंबर वन पे है ग्राउंडनट प्रोडक्शन में, तो ये आपको याद रखना है। और उसके बाद में जो india में अगर आप देखते हो तो गुजरात और महाराष्ट्र, यहाँ पर जो है मूंगफली या ग्राउंडनट बहुत ज़्यादा उत्पादित की जाती है। इसके लिए ब्लैक सॉइल चाहिए होती है, काली मिट्टी चाहिए होती है, तो ये अधिकतर आपको गुजरात और महाराष्ट्र में मिलेगी। फिर उसमें आप प्लांट देख रहे हो तो नॉर्मल प्लांट है यहाँ पे। अब सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है कि इसकी जो रूट्स है, क्योंकि लेग्यूमिनेसी का है तो इसके रूट्स में राइजोबियम बैक्टीरिया होता है, जिसकी वजह से जो है इसमें प्रोटीन जो है वो बहुत ज़्यादा परसेंटेज में मिलता है, इसलिए ये यहाँ इम्पोर्टेंट है। तो एक चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि ये लेग्यूमिनेसी का है, यानी कि इसकी जो रूट्स है उस रूट्स में राइजोबियम होता है जो प्रोटीन संश्लेषण या प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। इसीलिए जितनी हमारे पास में दालें हैं वो सब जो है एक बहुत अच्छा सोर्स है किसका, प्रोटीन का। फिर उसके बाद में देखो इसके जो फ्लावर्स हैं वो फ्लावर्स तो अपर ग्राउंड होते हैं, और लेकिन जब ये फर्टिलाइज्ड हो जाते हैं तो फर्टिलाइज्ड होने के बाद में ये अंडरग्राउंड हो जाते हैं, और इसका जो डेवलपमेंट होता है मूंगफली का वो क्या होता है, अंडरग्राउंड होता है। आप लोगों ने देखा भी होगा कि जब ये अंदर चले जाते हैं तो इनको ढक दिया जाता है मिट्टी से, क्योंकि इसका डेवलपमेंट का होगा अंडरग्राउंड। और ये जो इसका फ्रूट है, इस फ्रूट को हम क्या बोलते हैं, कार्पोफोर ओवरी। तो ये भी कभी-कभी पूछा जाता है। और ये क्या होता है, पॉजिटिव जियोट्रॉपिक, क्योंकि ज़मीन के अंदर जा रहा है इसलिए। फिर यहाँ पे देखो अगर हम ऑयल की बात करते हैं तो इन सीड्स में लगभग 25 से 30% तो प्रोटीन मिलता है, और लगभग 43 से 50% इसमें क्या होता है, ऑयल होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में अगर अपन बात करते हैं इसकी, तो ये एक खरीफ फसल है। और फिर उसके बाद में अगर इसकी ऑयल की अपन प्रॉपर्टीज़ देखें तो ये नॉन ड्राइंग ऑयल है, जो अभी पहले भी मैंने आपको एग्जांपल में बताया था। ये भी येलो कलर का होता है। इसके अंदर ओलिक एसिड, ये फैटी एसिड है, उसके अलावा लिनोलिक एसिड है, पॉमेटिक एसिड है, एरेटिक एसिड है, ये तो एसिड्स हैं इसमें। फिर इसमें फॉस्फोरस और विटामिन्स बहुत पाए जाते हैं, तो ये विटामिन में थियामिन है, राइबोफ्लाविन है, नियोसिन है, तो ये कुछ यहाँ पे विटामिन्स पाए जाते हैं। फिर उसके बाद में अगर अपन इसकी वैरायटीज़ देखें तो कुछ है R S one, R S B eighty seven, E K twelve, तो ये कुछ वैरायटीज़ यहाँ चंद्रा, गिरनार, ये कुछ दी हुई है। फिर इसके बाद में इसके यूजेज हैं, तो यूजेज में सबसे ज़्यादा आपको पता है कि इसको खाने के रूप में लिया जाता है, इससे ऑयल मिलता है और उस ऑयल में प्रोटीन भी होता है, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पे। फिर इससे जो है घी भी बनाया जाता है, यानी केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा हाइड्रोजनेशन, यानी कि उसमें हाइड्रोजन नेसेंट या नवजात हाइड्रोजन करके उसको ठोस में बदला जाता है, तो वो यहाँ पर काम में लिया जाता है। इसके भी जो ऑयल केक वगैरह हैं उनको काम में लेते हैं। बाकी इसके भी जो खली है या केक वगैरह है उसका काम में अपन लेते हैं। फिर यहाँ पे देखो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये पूछा भी जाता है कई बार कि इसमें जो प्रोटीन है उस प्रोटीन से ऑर्डिल, ये एक आर्टिफिशियल फाइबर होता है जो बनाया जाता है, तो इसको ये आपको याद रखना है। फिर उसके बाद में आ, क्योंकि इसमें प्रोटीन ज़्यादा है, इसमें राइजोबियम है और इसको हम रोटेशन क्रॉप के रूप में, यानी रोटेशन क्रॉप ये होता है कि जब हमें किसी भी ज़मीन की फर्टिलिटी इंक्रीज़ करनी होती है तो हम ऐसी फसल को काम में लेते हैं, तो उससे क्या होता है, फर्टिलिटी इंक्रीज़ होती है दूसरे प्लांट के लिए, तो इसलिए जो है इसको रोटेशन क्रॉप भी कहते हैं। फिर उससे क्योंकि इससे भी कुछ इंसेक्टिसाइड बनाए जाते हैं, रेटिनॉल है, निकोटिन है, ये कुछ केमिकल्स होते हैं। निकोटिन आपको पता है तंबाकू से मिलता है, तो वहाँ पर इसके साथ मिला के इंसेक्टिसाइड्स बनाए जाते हैं। फिर यहाँ पे आजकल के बच्चे जानते ही हैं पीनट बटर, तो यहाँ पे जो इसके सीड्स हैं उस सीड से पीनट बटर भी बनाया जाता है, ये भी इसकी एक स्पेशल चीज़ है। अब ये देखो दो ऑयल तो मैंने आपको करा दिए हैं और दो ऑयल इसमें रह गए, बाकी जो कल होगा वो मैं स्टार्ट कराऊंगी। तो ये आपके आज मैंने इतना करा दिया है, ठीक है, ओके, थैंक यू.